हेलो फ्रेंड्स, सर्दियाँ आ गई हैं तो हेयर केयर करना बहुत ही ज़रूरी हो गया है क्योंकि डैंड्रफ ये वो हो जाता है। इसलिए हम लोग क्या करेंगे, आज मैं ऐसा तेल बताने जा रही हूँ। यूँ तो एलोवेरा लगाना बहुत ही चिपचिपा सा लगता है तो मैं इसके लिए आपके लिए एक तेल बता रही हूँ जिसे आप लगा के काले लंबे घने बाल कर सकते हैं मात्र एक महीना में। कसम से बोल रही हूँ, मात्र एक महीना आप लगाइए और उसके बाद देखिए, मैंने एलोवेरा मेरे घर में ही था तो मैंने इसे काट लिया है पेड़ से। आप बाहर वाला भी ले सकते हैं, इसे अच्छे से धो लेना है, काट लेना है, उसके सारे पल्प को अच्छे से निकाल लेना है। हमारी नानी दादी के बाल कितने सिल्के हो, सिल्की होते थे क्योंकि वो सरसों तेल लगाती थी और बहुत ही अच्छा बाल होता है। हम लोग तो बाल झाड़ते हैं और वैसे ही हो जाता है, वो इसलिए केयर करना बहुत ज़रूरी है और विंटर में तो बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो एलोवेरा को आप उसका पल्प निकाल लीजिए, अच्छे से निकाल लेना है। उसके बाद सरसों तेल ले लीजिए। मैंने आधा कप लिया है क्योंकि मैंने पहले से बना लिया था, इसलिए मैं आपको बताने के लिए थोड़ा सा मैं बता रही हूँ। स्किन के लिए भी बहुत अच्छा है, हेयर के लिए भी बहुत अच्छा है। इसे मिला लेना है, उसके बाद गरम करना है एकदम लो फ्लेम में, ठीक है। तेल जलना नहीं चाहिए, लो फ्लेम पे अच्छे से मिलाते रहिए जब तक कि हल्का सा डार्क कलर ना आ जाए तब तक मिलाते रहना है, ठीक है। उसके बाद इसे छछन्नी से छान लेना है। जितना ज़रूरत हो आप एक महीने के लिए भी बना सकते हैं, ठीक है। तो इसे अच्छे से छान लेना है, ठीक है। छानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद गरम गरम नहीं रहना चाहिए, थोड़ा सा ठंडा करके छानिएगा, नहीं तो छन्नी में बैठ जाएगा। जिस जार में डाल रहे वो भी बैठ जाएगा। प्लास्टिक का जार नहीं रहना चाहिए, शीशे का जार रहना चाहिए, ये ध्यान में रखिए। ऐसे आप स्टोर करके रख सकते हैं। और स्कैल्प पे, रूट पे अच्छे से लगा लेना है। उसके बाद रात में सोने से पहले अच्छे से लगा लेना है। उसके बाद सुबह हेयर वॉश कर लीजिए। उसके बाद देखिए कितने शाइनी हेयर हो जाएंगे और एक महीना एक महीना के अंदर ही आपके बाल लंबे हो जाएंगे, ठीक है। जादू नहीं होता है, एक दिन में करना पड़ता है, इसलिए जाड़े में सब लापरवाह हो जाते हैं ठंड के कारण, लेकिन करिए, ठीक है। और उसके बाद कमेंट्स करिए, देखिए कितना अच्छा रिजल्ट आएगा, ठीक है। और मेरी वीडियो यदि अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। ओके बाय, फिर मिलती हूँ, बाय बाय, टेक केयर।